अच्छा, thappad marna को इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो thappad marna को इंग्लिश में कहते हैं टू स्लैप। टू स्लैप। चलिए इस वर्ड का ये सेंटेंस में करके बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि आप बोल सकते हैं डियर, तुमने उसे बिना गलती के थप्पड़ मार दिया। आप अक्सर ऐसे बोलते हैं किसी को, तो आप उसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? इंग्लिश में आप बोलेंगे you slapped her without fault. You slapped her without fault, यानी कि तुमने उसे बिना गलती के थप्पड़ मार दिया। अब दूसरा सेंटेंस देखते हैं। दूसरा सेंटेंस जैसे कि आप बोल सकते हैं, अध्यापक ने कक्षा में रामू को जोर से थप्पड़ मारा। अब आप रामू की जगह किसी का भी नाम ले सकते हैं, ठीक है, रामू, श्यामू, किसी का भी नाम ले सकते हैं। अध्यापक ने कक्षा में रामू को जोर से थप्पड़ मारा, तो आप इसे इंग्लिश में बोलेंगे the teacher slapped Ramu hard in the class. The teacher slapped Ramu hard in the class. तो बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा वर्ड है इंग्लिश का, टू स्लैप यानी कि थप्पड़ मारना। तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो उस चैनल को भी Subscribe करके साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा, ठीक है, वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। और कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको कोई रिलेटेड क्वेश्चन पूछना हो इसे तो पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर किसी हिंदी वर्ड की इंग्लिश आपको मीनिंग जानना हो तो पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट के थ्रू। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much dear.